बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा सात का विज्ञान विषय का अध्याय दस, जीवों में श्वसन। बच्चों, इस पाठ को पिछले वीडियो में हमने कंप्लीट कर लिया था और इस भाग में करेंगे हम इसके अभ्यास प्रश्न। तो बच्चों, जल्दी से अपने कॉपी और पेन लेकर तैयार हो जाइए। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है बच्चों कि कोई धावक दौड़ समाप्त होने पर सामान्य से अधिक तेजी से गहरी साँसें क्यों लेता है? बच्चों, जब भी धावक दौड़ रहा है तो पेशी कोशिकाओं को अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, क्योंकि इस समय पेशी कोशिकाएँ जो होती है वो अधिक कार्य करती है, तो इसीलिए ऑक्सीजन की आपूर्ति शरीर को अधिक हो तो धावक क्या करेगा कि दौड़ समाप्त होने के पश्चात तेजी से साँसें लेता है। तो क्या लिखेंगे बच्चों हम यहाँ पर कि धावक को अपनी पेशी कोशिकाओं को अधिक ऊर्जा प्रदान करनी होती है, क्योंकि दौड़ लगाने के दौरान पेशियां जो होती है वो क्या करती है, अधिक कार्य करती है। तो जैसे ही दौड़ समाप्त हो गई तो धावक क्या करेगा, अधिक तेजी से गहरी साँसें लेता है ताकि उसकी जो पेशी कोशिकाएं हैं उनको अधिक ऑक्सीजन मिल सके। तो इसीलिए क्या करेगा धावक, तेजी से जो है गहरी साँसें लेता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न है बच्चों कि वायवीय और अवायवीय श्वसन के बीच समानताएं और अंतर बताइए। बच्चों, वायवीय और अवायवीय श्वसन के बीच में हमें समानता भी बतानी है और अंतर भी बताने हैं। तो समानता क्या होगी बच्चों कि दोनों ही प्रकार के श्वसन में भोजन के विखंडन से क्या होता है, ऊर्जा उत्पन्न होती है। और यदि हम बात करें इनमें अंतर की, तो अंतर क्या हो जाएँगे बच्चों कि जो वायवीय श्वसन है ये कब कब होगा, ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, जबकि अवायवीय श्वसन कब होता है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में। बच्चों, जो वायवीय श्वसन है इसके अंतिम उत्पाद क्या होते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड और जल होते हैं। जबकि अगर हम बात करें अवायवीय श्वसन की तो इसके अंतिम उत्पाद जो हैं वो क्या है बच्चों, अल्कोहल और लैक्टिक अम्ल होते हैं। इसी के साथ साथ बच्चों जो वायवीय श्वसन होता है इससे ऊर्जा उत्पन्न करने में अधिक समय लगता है, जबकि अवायवीय श्वसन के द्वारा ऊर्जा जो है वो कम समय में ही उत्पन्न हो जाती है। लेकिन बच्चों, जब वायवीय श्वसन हो रहा है तो उसे ऊर्जा उत्पन्न करने में समय तो अधिक लग रहा है, लेकिन जो ऊर्जा की मात्रा है वो अधिक होती है, यानी कि वायवीय श्वसन के समय अधिक ऊर्जा उत्पन्न होती है, जबकि अवायवीय श्वसन के समय कम ऊर्जा उत्पन्न होती है। बच्चों, वायवीय श्वसन किसमें पाया जाता है, पौधों और जंतुओं में वायवीय श्वसन होता है। और यदि हम देखें अवायवीय श्वसन तो कहाँ पर होता है बच्चों, ये हमारी पेशी कोशिकाओं में या फिर जो यीस्ट जैसे जंतु हैं इनके अंदर क्या होगा, अवायवीय श्वसन पाया जाता है। तो ये हो गए बच्चों वायवीय और अवायवीय श्वसन में समानता और अंतर। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है बच्चों कि जब हम अत्यधिक धूल भरी वायु में सांस लेते हैं तो हमें छींक क्यों आ जाती है? तो बच्चों हमने पढ़ा था छींक क्यों आती है हमें कि जब कोई अवांछित कण जो है वो हमारी नासा गुहा में प्रवेश कर गए हैं तो उसकी कोमल परत को उत्तेजित कर देते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, छींक आती है। और जो अवांछित कण शरीर में प्रवेश कर गया है वो इस छींक के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। तो क्या लिखेंगे बच्चों हम कि कभी-कभी धूल के कण नासा गुहा के पार चले जाते हैं और ये क्या करते हैं, गुहा की कोमल परत को उत्तेजित करते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है बच्चों, हमें छींक आती है। छींकने से क्या होगा कि जो अवांछित कण है वो वायु के साथ बाहर निकल जाते हैं। इस प्रकार क्या होता है, केवल स्वच्छ वायु जो होती है वो ही हमारे शरीर में प्रवेश कर पाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, तीन परख नलियां लीजिए, प्रत्येक को तीन बटा चार भाग तक जल से भर लीजिए। अब क्या करना है बच्चों, हमें इनको नामांकित कर देना है। क्या करना है, ए बी और सी जो है वो हमने चिन्हित कर दिया। अब क्या करेंगे, परख नली ए में एक घोंगा रखिए और परख नली बी में कोई जलीय पादप रखिए, सी में एक घोंगा और पादप दोनों रखिए। बच्चों पूछा है कि किस परख नली में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता सबसे अधिक होगी। यहाँ पर जो है हमें एक प्रयोग करना है जिसमें हमने तीन परख नलियां ली है, ए बी और सी। परख नली ए में रखना है बच्चों हमें एक घोंगा यानी कि स्नेल, और जो परख नली बी है उसमें रखेंगे हम एक जलीय पादप, और परख नली सी में हमें घोंगा और जलीय पादप रखने हैं। तो क्या होगा बच्चों कि जब हमने परख नली ए में क्या रखा है, घोंगा रखा है, तो क्या होगा, ये घोंगा क्या करेगा, श्वसन की प्रक्रिया करेगा और क्या करेगा, ऑक्सीजन गैस ग्रहण करेगा और सी ओ टू गैस जो है वो बाहर निकालेगा। यानी कि इस परख नली में क्या होगा, सी ओ टू गैस भी उपस्थित होगी। आगे देखते हैं हम कि परख नली बी में क्या होगा। परख नली बी में हमने क्या लिया है बच्चों, एक जलीय पादप लिया है जो क्या करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को ग्रहण करेगा और बदले में क्या करेगा, ऑक्सीजन गैस उत्पन्न करेगा। बच्चों हम जानते हैं कि पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस का उपयोग करके अपना भोजन बनाते हैं और इसके बदले में क्या देते हैं, ऑक्सीजन गैस उत्पन्न करते हैं। बच्चों जो हमने परख नली सी ली है इसके अंदर क्या है, जलीय पादप और घोंघा दोनों ही है। तो घोंघा क्या करेगा, श्वसन की प्रक्रिया के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न करेगा और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है उसको कौन ले लेगा, पादप जो है वो उसको भोजन बनाने में प्रयोग कर लेगा और क्या देगा बदले में, ऑक्सीजन गैस उत्पन्न करेगा। तो बच्चों यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता सबसे अधिक किसमें होगी, परख नली ए में होगी, जिसके अंदर क्या है, केवल घोंघा है और घोंघा क्या करता जाएगा, श्वसन करता जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड वहां पर उत्पन्न होती जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। अगला प्रश्न है, सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। तो बच्चों यहाँ पर प्रश्न दिया गया है हमें कि तिल चट्टों के शरीर में वायु प्रवेश करती है उनके। बच्चों हमने पढ़ा था कि जो तिल चट्टे होते हैं या कीट होते हैं उनके अंदर जो वायु प्रवेश करती है किसके माध्यम से करती है बच्चों, श्वास रंध्रों के द्वारा करती है। इनके शरीर पर छोटे-छोटे छिद्र बने होते हैं जो क्या कहलाते हैं, श्वास रंध्र कहलाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, अत्यधिक व्यायाम करते समय हमारी टांगों में जिस पदार्थ के संचयन के कारण ऐंठन होती है वह है। बच्चों विकल्प दिए गए हमें, कार्बन डाइऑक्साइड, लैक्टिक अम्ल, अल्कोहल और जल। तो बच्चों हमने पढ़ा था कि जब कभी भी हम अधिक व्यायाम करते हैं तो क्या होता है, हमारी पेशी कोशिकाओं में अवायवीय श्वसन होता है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है, लैक्टिक अम्ल का निर्माण होता है और ये लैक्टिक अम्ल ही क्या करता है, हमारी पेशियों में ऐंठन उत्पन्न करता है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा बच्चों, लैक्टिक अम्ल हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
नेक्स्ट है, किसी सामान्य वयस्क व्यक्ति की विश्राम अवस्था में औसत श्वसन दर होती है, कितनी होती है बच्चों? पंद्रह से अठारह जो है प्रति मिनट हम श्वसन करते हैं। ये हमारी सामान्य व्यक्ति की श्वसन दर होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, उच्च वसन के समय पसलियां क्या करती है बच्चों? उच्च वसन के समय पसलियां नीचे की ओर गति करती है। तो यहाँ पर दूसरा विकल्प जो है वो सही हो जाएगा कि पसलियां नीचे की ओर गति करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, कॉलम ए में दिए गए शब्दों का कॉलम बी के साथ मिलान कीजिए। यहाँ पर बच्चों हमें कॉलम ए और कॉलम बी में जो है कुछ शब्द दिए गए हैं जिन्हें हमें सही मिलान करना है। तो बच्चों सबसे पहले दिया गया है यीस्ट। तो बच्चों यीस्ट के द्वारा क्या होता है? अल्कोहल का निर्माण होता है। नेक्स्ट है डायफ्राम यानी कि मध्य पट। तो ये कहाँ पर होता है बच्चों? डायफ्राम जो है वो होगा वक्ष गुहा में। नेक्स्ट है त्वचा। बच्चों त्वचा के द्वारा श्वसन हमने पढ़ा था, किसमें होता है? केचुए में जो है वो त्वचा के द्वारा श्वसन होता है। नेक्स्ट है बच्चों पत्तियां। पत्तियों में क्या उपस्थित होते हैं? रंध्र उपस्थित होते हैं। इसके बाद में है बच्चों मछली। तो मछली में श्वसन किसके द्वारा होता है? क्लोम के द्वारा होता है। और नेक्स्ट है बच्चों मेंढक। तो मेंढक के अंदर जो है फेफड़े और त्वचा दोनों के द्वारा श्वसन होता है। तो बच्चों इस तरह से जो है हमारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, बताइए कि निम्नलिखित वक्तव्य सत्य है अथवा असत्य। यहाँ पर हमें बच्चों ट्रू और फॉल्स बताने हैं। तो सबसे पहला कथन है कि अत्यधिक व्यायाम करते समय व्यक्ति की श्वसन दर धीमी हो जाती है। तो बच्चों धीमी नहीं होती है, क्या होती है? श्वसन दर बढ़ जाती है, तेज हो जाती है। तो ये कथन कैसा हो जाएगा? ये फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट है, पादपों में प्रकाश संश्लेषण केवल दिन में जबकि श्वसन केवल रात्रि में होता है। तो बच्चों हमने पढ़ा था कि प्रकाश संश्लेषण तो कब होगा? सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होता है, यानी कि दिन में ही होता है। लेकिन बच्चों जो श्वसन की प्रक्रिया है ऐसा नहीं है कि केवल रात्रि में ही होती है। श्वसन की प्रक्रिया दिन और रात दोनों समय होती है। बच्चों दिन में जब पादप श्वसन कर रहे हैं तो क्या करेंगे? वो भी कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकालते हैं और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है ये प्रकाश संश्लेषण के लिए उपयोग में ले ली जाती है। तो बच्चों ये जो कथन होगा ये भी क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है बच्चों, मेंढक अपनी त्वचा के अतिरिक्त अपने फेफड़ों से भी श्वसन करते हैं। बच्चों हमने पढ़ा था कि मेंढक के अंदर जो है फेफड़े भी उपस्थित होते हैं और इसी के साथ साथ ही त्वचा के द्वारा भी श्वसन करते हैं। तो ये कथन कैसा हो जाएगा बच्चों? ये हो जाएगा ट्रू। नेक्स्ट है, मछलियों में श्वसन के लिए फेफड़े होते हैं, नहीं होते बच्चों, क्या होते हैं? मछली में श्वसन के लिए क्लोम या गिल होते हैं। तो कथन क्या हो जाएगा हमारा? गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, अंतःश्वसन के समय वक्ष गुहा का आयतन बढ़ जाता है। बच्चों हमने पढ़ा था कि अंतःश्वसन के समय क्या होती है? पसलियां जो होती है वो ऊपर और बाहर की ओर गति करती है और डायफ्राम नीचे की ओर गति करता है, जिससे क्या होता है? वक्ष गुहा का आयतन बढ़ जाता है। तो ये कथन क्या हो जाएगा बच्चों? बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों।
दी गई पहेली के प्रत्येक वर्ग में जीवों के श्वसन से संबंधित हिंदी वर्णाक्षर अथवा संयुक्ताक्षर दिए गए हैं। बच्चों, आगे हमें जो है एक पहेली दी गई है, क्या करना है हमें कि इनको मिलाकर जीवों तथा उनके श्वसन अंगों से संबंधित शब्द बनाए जा सकते हैं। शब्द वर्गों के जाल में किसी भी दिशा में ऊपर, नीचे अथवा विकर्ण में पाए जा सकते हैं। तो यहाँ पर हमें श्वसन तंत्र तथा जीवों के नाम खोजने हैं। तो बच्चों, ये जो पहेली है ये कुछ इस प्रकार की है और यहाँ पर हमें जो है कुछ संकेत दिए गए हैं जिनकी सहायता से ही हमें इस पहेली में शब्दों को ढूंढना है। तो बच्चों, सबसे पहले हमें दिया गया है कीटों की वायु नलियां। तो बच्चों, कीटों की वायु नलियां क्या कहलाती है? श्वास प्रणाल कहलाती है। तो बच्चों, यहाँ पर जो है हमें श्वास प्रणाल दिया गया है। चलिए नेक्स्ट है बच्चों, वक्ष गुहा को घेरे हुए हड्डियों की संरचना। बच्चों, एक हड्डियों की संरचना जो है वो वक्ष गुहा को घेरे होती है और जिसमें हमारे फेफड़े जो होते हैं वो सुरक्षित रहते हैं। क्या कहलाती है बच्चों? पसलियां कहलाती है। तो बच्चों, यहाँ पर जो है हमें देखिए पसलियां दिया गया है। नेक्स्ट है बच्चों, वक्ष गुहा का पेशीय तल। तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि वक्ष गुहा में नीचे की ओर एक पेशीय परत पाई जाती है, क्या कहलाती है? डायाफ्राम कहलाती है। तो बच्चों, यहाँ पर जो देखिए डायाफ्राम मिल गया हमें। बच्चों, हमारी जो किताब है उसमें यहाँ पर म की जगह य दिया गया है, लेकिन य यदि हम लिख देंगे तो डायाफ्राम नहीं बन पाएगा, तो इसलिए हम यहाँ पर करेक्शन कर लेंगे। क्या आ जाएगा यहाँ पर? य की जगह म आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, पत्ती की सतह पर सूक्ष्म छिद्र। बच्चों, हमने पढ़ा था कि पत्ती की सतह पर छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं जिनसे क्या होता है? वायु का आवागमन होता है। क्या कहलाते हैं? रंध्र कहलाते हैं। तो बच्चों, इसमें देखिए यहाँ पर हमें रंध्र दिया गया है। नेक्स्ट है बच्चों, कीट के शरीर के पार्श्व भागों के छोटे छिद्र। बच्चों, हमने पढ़ा था कि जो कॉकरोच है या अन्य कीट हैं इनके शरीर पर छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं जिनसे वायु जो होती है वो शरीर के अंदर प्रवेश करती है और बाहर निकलती है। क्या कहलाते हैं? श्वास रंध्र कहलाते हैं। तो बच्चों, यहाँ पर हमें पहेली में देखिए यहाँ पर दिया गया है श्वास रंध्र। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है मनुष्यों के श्वसन अंग। तो बच्चों, मनुष्यों के श्वसन अंग कौन से होते हैं? फेफड़े होते हैं। तो इस पहेली में हम देखें बच्चों तो देखिए यहाँ पर हमें जो है फेफड़े दिया गया है। चलिए नेक्स्ट है वे छिद्र जिनसे हम सांस भीतर लेते हैं यानी कि अंतःश्वसन करते हैं। बच्चों क्या कहलाते हैं? नासा द्वार कहलाते हैं। तो बच्चों इसमें देखिए हमें यहाँ पर दिया गया है नासा द्वार। चलिए नेक्स्ट है बच्चों, एक अवायवीय जीव। बच्चों हमने पढ़ा था अवायवीय जीव के बारे में, जो क्या करता है? अवायवीय श्वसन करता है। कौन सा है? यीस्ट। तो बच्चों इसमें हम देखें तो यहाँ पर देखिए हमें यीस्ट मिल गया है। नेक्स्ट है बच्चों, श्वास प्रणाल तंत्र वाला एक जीव। तो बच्चों श्वास प्रणाल तंत्र वाला जीव कौन सा था? तिलचट्टा था, जिसके अंदर क्या पाया जाता है? वायु नलिकाओं का जाल पाया जाता है, जिन्हें श्वास प्रणाल कहते हैं। तो बच्चों यहाँ पर देखिए ये हमें दिया गया है तिल चट्टा। तो बच्चों ये जो हमारी पहेली है यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। चलिए बच्चों अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, पर्वतारोही अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाते हैं क्योंकि। बच्चों यहाँ पर हमें कुछ कथन दिए गए हैं और जिनमें से हमें सही कथन का चयन करना है। तो बच्चों यहाँ पर पहला कथन दिया गया है, पाँच किलोमीटर से अधिक ऊंचाई पर वायु नहीं होती है। तो ऐसा नहीं है बच्चों की केवल पाँच किलोमीटर तक की ऊंचाई पर ही वायु है। दूसरा कथन है बच्चों यहाँ पर कि वहाँ उपलब्ध वायु की मात्रा भूतल पर उपलब्ध मात्रा से कम होती है। बच्चों ये जो कथन है ये यहाँ पर बिल्कुल सही है। जैसे जैसे हम ऊंचाई पर बढ़ते जाते हैं तो क्या होता है, ऑक्सीजन की कमी हमें महसूस होती है, क्योंकि वहाँ पर क्या है, वायु की जो मात्रा है वो भूतल पर उपलब्ध मात्रा से कम होती है और इसीलिए जो पर्वतारोही होते हैं क्या करते हैं, अपने साथ में ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाते हैं ताकि ऊपर जब वो जाएं तो उन्हें ऑक्सीजन की कमी वहाँ पर महसूस ना हो। तो बच्चों यहाँ पर जो हमारे अभ्यास प्रश्न है ये कंप्लीट हो चुके हैं। इसी के साथ साथ बच्चों हमारा पाठ भी यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। मुझे उम्मीद है कि इन अभ्यास प्रश्नों को आपने अच्छे से समझा होगा और अपनी कॉपी में नोट भी कर लिया होगा। तो बच्चों मिलेंगे हम अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।